विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के अभिभाषण के साथ शुरू हुआ। राज्यपाल ने अपने भाषण में कहा कि छत्तीसगढ़ के पुरखों के सपनों को गढ़ने का काम सरकार करेगी।
पंचम विधानसभा के दूसरे चरण की सत्र की शुरुआत सोमवार से हुई। सदन की शुरुआत राज्यपाल के अभिभाषण के साथ हुई। अभिभाषण की शुरुआत करते हुए राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने सबसे पहले नवनिर्वाचित विधायकों को उनकी जीत पर शुभकामनाएं दी और साथ ही सरकार को सुव्यवस्थित और सुचारू रूप से चलाने की बात कही। राज्यपाल ने स्वतंत्रता सेनानियों के इतिहास पर प्रकाश डालते हुए उनके पद चिन्हों पर विधायकों को चलने का मंत्र भी दिया। राज्यपाल पटेल ने कहा कि जनादेश का सम्मान करते हुए जन घोषणा पत्र 2018 को आत्मसात किया है। राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने सदन में लगभग 20 मिनट तक 14 पेज का अभिभाषण दिया। राज्यपाल के अभिभाषण के बाद मीडिया से चर्चा करते हुए मुख्यमंत्री bhupesh baghel ने उनके अभिभाषण की सराहना की और अभिभाषण को मूर्त रूप देने राज्य सरकार कटिबद्ध है और जन घोषणा पत्र के अनुरूप ही पूरे 5 साल तक कार्य करती रहेगी। वहीं संसदीय कार्य मंत्री ने कहा कि अभिभाषण में सरकार के जन घोषणा के सभी बातों को रखना मुनासिब नहीं है, इसलिए अन्य घोषणाओं को सरकार समय से पूरा करेंगी।
राज्यपाल के अभिभाषण में जहां किसानों की ऋण माफी का उल्लेख, 2500 रुपये क्विंटल में धान खरीदी का जो फैसला हम लोगों ने लिया उसका उल्लेख, झीरम घाटी के SIT गठन और उसके साथ साथ जो पत्रकार हैं, वकील हैं, इनकी सुरक्षा के लिए जो कानून बनाना हम चाहते हैं उसकी कमेटी की घोषणा की गई, उसका उल्लेख और छत्तीसगढ़ के समुचित विकास के बारे में उल्लेख है। और मैं समझता हूं कि इस राज्यपाल के अभिभाषण में छत्तीसगढ़ के सभी वर्गों को ध्यान में रख के ये उनका अभिभाषण हुआ है।
सर, मुझे लगता है कि अपनी हताशा से भारतीय जनता पार्टी अभी उभर नहीं पाई है। महामहिम का अभिभाषण नई सरकार के नए विजन को प्रदर्शित करता है। 15 साल हम हुकूमत से बाहर रहे, जनता की लड़ाई सड़कों पे खूब लड़ी हमने। बजट की साइज आप देख रहे हैं कि आज अनुपूरक पेश हुआ, 1,06,000 करोड़ के आसपास हमारा बजट पार हो गया। तो हमें अपनी बजट की सीमाओं में प्रदेश के विकास के लिए किन दिशा में हमें आगे बढ़ना है, किन किन बिंदुओं पे शुरुआत करना है, हमारी प्राथमिकताएं क्या हो सकती हैं, आने वाले 5 सालों में हम काम करेंगे, लेकिन प्राथमिकता के तौर पे हमें किसानों के कौन कौन से मुद्दे पे हमको विकास करना है, बहुत सारी बातों का इसमें उल्लेख किया गया है। किसी भी अभिभाषण में घोषणा पत्र के सारे बिंदुओं का उल्लेख नहीं किया जाता।
बहरहाल सोमवार को सदन में राज्यपाल के अभिभाषण के बाद पक्ष और विपक्ष ने अभिभाषण पर तीखा टिप्पणी की। साथ ही कांग्रेस के प्रदर्शन को लेकर भी सदन में हंगामा हुआ, जिसके बाद विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ने राज्यपाल के अभिभाषण पर 9 जनवरी को चर्चा कराने की व्यवस्था दी है। देश टीवी के लिए कैमरामैन एस गणेश के साथ स्वरूप भट्टाचार्य की रिपोर्ट।
ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। न्यूली अपडेट्स के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। Desh TV, we report, you decide.